हेलो दोस्तों, Agriculture Exam Point में आपका स्वागत है। हम लेकर आए Animal Science के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो AFO, DHO, AO, UPCATET के एंट्रेंस EXAM में हर वर्ष पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, गेहूं की भूसी में क्या करा है प्रश्न? पहला प्रश्न क्या करा है? गेहूं की भूसी में पाच्य कच्ची प्रोटीन होती है। कैसी प्रोटीन? पाच्य होनी चाहिए और कच्ची प्रोटीन होती है। गेहूं की भूसी में जो है पाच्य कच्ची प्रोटीन प्रोटीन जो है होती है। कितनी प्रतिशत होती है? पहला विकल्प क्या है? चार प्रतिशत। जो गेहूं की भूसी में जो है पाच्य जो है कच्ची प्रोटीन जो है चार प्रतिशत पहला विकल्प। बी क्या है? छः प्रतिशत, सी सात प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी क्या है? नौ प्रतिशत। सही आंसर है option number B, option number B. कितने प्रतिशत? छः प्रतिशत होती है। गेहूं की भूसी में जो है पाँच कच्ची प्रोटीन जो होती है कितनी होती है? छः प्रतिशत पाई जाती है। सही answer option number B, option number B छः प्रतिशत पाई जाती है। अगला प्रश्न है, छः सौ किग्रा शरीर भार वाली भैंस के लिए शुष्क पदार्थ की मात्रा होती है। क्या करा है? छः सौ किग्रा एक भैंस है जिसका वजन कितना है? छः सौ किग्रा है, उसे आहार में शुष्क पदार्थ की मात्रा कितनी देनी चाहिए? जिस भैंस का भार जो है छः सौ किग्रा है तो उसे आहार के आहार के रूप में शुष्क पदार्थ जो है कितनी परसेंट कितनी मात्रा में देना चाहिए? पहला क्या कह रहा है? पंद्रह किग्रा प्रतिदिन देना चाहिए शुष्क पदार्थ जो है। पहला विकल्प क्या कह रहा है? पंद्रह किग्रा प्रतिदिन देना चाहिए, या फिर बी नंबर क्या कह रहा है? अट्ठारह किग्रा प्रतिदिन देना चाहिए, या सी नंबर क्या कह रहा है? इक्कीस किग्रा प्रतिदिन प्रतिदिन देना चाहिए, या फिर कह रहा है डी नंबर क्या कह रहा है? बारह किग्रा प्रतिदिन देना चाहिए। छः सौ किग्रा भैंस, एक भैंस है जिसका भार कितना है? छः सौ किग्रा है, उसे आहार के रूप में जो है शुष्क पदार्थ की मात्रा जो है कितनी देनी चाहिए प्रतिदिन? सही answer option number A, option number A. अगर प्रतिदिन शुष्क पदार्थ की मात्रा देनी हो तो सिर्फ पंद्रह किग्रा प्रतिदिन शुष्क पदार्थ की मात्रा देनी चाहिए उस भैंस को। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, एक गाय, क्या करा प्रश्न, एक गाय है जिसका वजन 500 किग्रा है, कितना? 500 किग्रा अर्थात 5 क्विंटल है, कि पाँच कच्ची प्रोटीन की जीवन निर्वाह आवश्यकता कितनी होती है? क्या करा प्रश्न, क्या करा प्रश्न, एक बार फिर देख लेते हैं। एक गाय है जिसका वजन जो है 5 क्विंटल अर्थात 500 किग्रा है, पाँच कच्ची प्रोटीन की जीवन निर्वाह, क्या करें उस भैंस को क्या है जीवन निर्वाह के लिए पाँच कच्ची प्रोटीन की आवश्यकता है, वह कितने प्रतिशत या कितने, कितने ग्राम पाँच कच्ची प्रोटीन उस भैंस को, उस गाय को देना चाहिए। पाँच, पाँच क्विंटल का एक भैंस है, सॉरी एक, एक गाय 5 क्विंटल का, उसे पाँच कच्ची प्रोटीन के जीवन निर्वाह के लिए देना है। पाँच कच्ची प्रोटीन जो है उस गाय के लिए जीवन निर्वाह के रूप में देना है। दुधारू के लिए, दुधारू के लिए नहीं है, दुधारू गाय के लिए नहीं है। यहाँ पे क्या है जीवन निर्वाह अर्थात जो दूध न देने वाली हो गाय, क्या करा है जीवन निर्वाह अर्थात दूध न देने वाली गाय, इसमें वह सूखी गाय है। क्या इस तरह एक तरह से बोल बोला जाए तो सूखी गाय है, उसे हमें उसके जीवन निर्वाह के लिए पाँच कच्ची प्रोटीन देना है। उसे कितना ग्राम उसे पाँच कच्ची प्रोटीन देना चाहिए। सही answer option number B, option number B 273 gram प्रतिदिन। पाँच कच्ची प्रोटीन अगर जीवन निर्वाह के लिए दिया जा रहा है तो दूध न देने के लिए, सूखी गाय के लिए दिया जा रहा है तो 273 ग्राम प्रतिदिन पाँच कच्ची प्रोटीन देना चाहिए। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, मोटे चारे में तंतुमय पदार्थ पाया जाता है। क्या करा प्रश्न, मोटे चारे में जो है तंतुमय पदार्थ पाया जाता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, अठारह प्रतिशत से अधिक। जो तंतुमय पदार्थ पाया जाता है मोटे चारे में वह अठारह प्रतिशत से अधिक होता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या करा प्रश्न, निम्न में से कौन सी हाथी घास की किस्म आई ए आर आई द्वारा निकाली गई है? क्या करा है, दिए गए विकल्प में से कौन ऐसी घास है जो हाथी घास की किस्म है? कौन ऐसी किस्म है जो हाथी घास की किस्म है जो निकाली किसके किसके द्वारा ही गई है? आई ए आर आई द्वारा निकाली गई है, फिर विकसित की गई है। कौन ऐसी किस्म है जो हाथी घास की किस्म है और वह जो किस्म है आई ए आर आई द्वारा निकाली गई है? सही answer option number D, Pusa Napier two. Pusa Napier two जो है हाथी घास की किस्म है, यह आई ए आर आई द्वारा निकाली गई है। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, कभी कभी अंधे बच्चे पैदा होते हैं। क्या करा प्रश्न? कभी कभी अंधे बच्चे पैदा होते हैं। सही answer number A, option number A, हरे चारे की कमी से। क्या करा? कभी कभी जो है अंधे बच्चे, गाय या भैंस के जो बच्चे होते हैं कभी कभी अंधे हो जाते हैं, अंधे बच्चे ही पैदा होते हैं। किसके कारण कमी पैदा पैदा होते हैं अंधे बच्चे? सही आंसर नंबर ए, हरे चारे की कमी से। हरे चारे की जो कमी होती है तो उन्हें अंधे बच्चे पैदा होते हैं। सही आंसर नंबर ए, हरे चारे की कमी से। अगला प्रश्न है, पाचकता परीक्षण में पशु को कितने दिन तक वही चारा दिया जाता है? क्या करा प्रश्न? पाचकता परीक्षण में पशु को कितने दिन तक वही चारा दिया जाता है? सही आंसर नंबर कितने दिन तक? ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह से इक्कीस दिन तक। अगर पाचकता पशुओं में पाचकता का परीक्षण करना है कर रहे हैं तो एक ही चारा को पंद्रह से इक्कीस दिन तक दिया जाता है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न है, पशु आहार में क्या करा प्रश्न? पशु आहार में मुख्य रूप से कितने तत्व पाए जाने चाहिए? क्या करा प्रश्न? पशु आहार में जो है मुख्य रूप से कितने तत्व पाए जाने चाहिए? सही आंसर नंबर सी, छह तत्व पाए जाने चाहिए। और पशुओं को हम जो आहार दे रहे हैं उसमें पशुओं के लिए कितने तत्व की आवश्यकता होती है? सही आंसर नंबर सी, छह तत्वों की आवश्यकता होती है। जो पशुओं को हम आहार देते हैं उसमें सूक्ष्म जो तत्व होते हैं वह छह तत्व उपस्थित होने चाहिए। ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक ग्राम वसा से, क्या करा प्रश्न? एक ग्राम जो है वसा से कितने कैलोरी ऊष्मा प्राप्त होती है? क्या करा प्रश्न? एक ग्राम जो है वसा से कितने कैलोरी ऊष्मा प्राप्त होती है? सही answer number A, option number A, nine point three calorie जो है ऊष्मा प्राप्त होती है। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, बरसीम का वानस्पतिक नाम है। क्या करा प्रश्न? बरसीम का वानस्पतिक नाम है। सही आंसर नंबर ए, बरसीम का वानस्पतिक नाम क्या है? Option number A, Trifolium alexandrinum. सही answer number A, Trifolium alexandrinum. सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात है। क्या करा प्रश्न? कार्बोहाइड्रेट में जो है हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात है। सही आंसर नंबर बी, टू अनुपात वन। कार्बोहाइड्रेट जो है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो अनुपात है वह कितना है? टू अनुपात वन का अनुपात है। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कैंड जाती है। क्या अगला प्रश्न? कैंड जो है जाती है, किसकी जाती है? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, जई की। कैंड जो जाती है वह जई जई की जाती है। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, रसीले मोटे चारे में नमी की मात्रा होती है। क्या अगला प्रश्न है? रसीले मोटे चारे में जो है नमी की मात्रा होती है। कितने परसेंट रसीले मोटे चारे में जो है नमी की मात्रा होती है? सही answer option number A, option number A, सत्तर से अस्सी प्रतिशत होती है। रसीले मोटे चारे जो होते हैं पशुओं के दिए जाते हैं वह उसमें सत्तर से जो है अस्सी प्रतिशत जो है नमी की मात्रा होती है। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, मोटे चारे में क्या करा प्रश्न? अगला प्रश्न क्या करा है? मोटे चारे में कुल पांच तत्व होते हैं। क्या करा है? मोटे चारे जो होते हैं उनमें कुल पांच तत्व जो है होते हैं। कितने होते हैं? सही answer option number A, option number A, अठारह प्रतिशत से कम होते हैं। कितने होते हैं? मोटे चारे में जो कुल पांच तत्व जो होते हैं अठारह प्रतिशत से कम होते हैं। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, वसा में क्या करा प्रश्न? वसा में घुलनशील विटामिन है। क्या करा है? वसा में जो है घुलनशील विटामिन है। क्या है वसा में घुलनशील विटामिन? ऑप्शन नंबर ए क्या है? Vitamin A. Option number B क्या है? Vitamin B. Option number C vitamin C. Option number D क्या है? इनमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन नंबर वसा में विटामिन कौन सी घुलनशील विटामिन है? Option number A, option number A, vitamin A जो है वसा में घुलनशील विटामिन है। अगला प्रश्न है, मछली का चूरा निम्न का अच्छा स्रोत है। क्या करें? मछली का जो है चूरा निम्न में से अच्छा स्रोत है। किसका अच्छा स्रोत? निम्न का अच्छा स्रोत है। किसका स्रोत है? किसका स्रोत है? मछली का जो चूरा होता है वह किसका स्रोत है? पहला विकल्प क्या है? करा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, रेशा। किसका स्रोत है जो मछली का चूरा होता है वह? सही answer option number B, option number B, मछली का जो चूरा है वह प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत माना जाता है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्न में किस हरे चारे में प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है? क्या करा दिए गए दिए गए विकल्प में फिर निम्न में किस हरे चारे में जो है प्रोटीन की मात्रा जो है सबसे अधिक या सर्वाधिक मानी जाती है, फिर होती है। सही answer number D, option number D, जई में जो है सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है। सही आंसर नंबर डी। अगला प्रश्न है, किसका पाचकता गुणांक नहीं निकाला जाता? क्या करा प्रश्न, किसका जो है पाचकता गुणांक जो है नहीं निकाला जाता है? सही answer number D, option number D, भस्म का पाचकता गुणांक नहीं निकाला जाता। सही आंसर नंबर डी, भस्म। अगला प्रश्न है, पशुओं द्वारा आहार को सबसे अधिक सबसे पहले प्रयोग किया जाता है। क्या करा है? पशुओं द्वारा जो है आहार को सबसे पहले प्रयोग किया जाता है। कहाँ पर प्रयोग किया जाता है? पशुओं द्वारा जो है आहार, पशुओं को जो आहार है, पशुओं द्वारा जब खाते हैं तो उसमें सबसे पहले उसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? सही answer number D, option number D, शरीर निर्वाह के लिए। पशुओं के द्वारा जो आहार है वह सबसे पहले प्रयोग किया जाता है किसके लिए? उनके शरीर निर्वाह के साथ, उनके जीवन निर्वाह के लिए सबसे पहले आहार का प्रयोग किया जाता है। सही आंसर नंबर डी। अगला प्रश्न है, जई के काटने का उपयुक्त समय कौन सा है? क्या करा प्रश्न, जई के काटने का सबसे अच्छा उपयुक्त समय कौन सा होता है? सही answer number B, option number B, जनवरी से जून तक। जई का जो काटने का समय होता है वह जनवरी से जून तक एक सर्वोत्तम या फिर सबसे अच्छा समय माना जाता है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न है, रिजका में मार्च एवं अप्रैल के महीने में शुष्क पदार्थ होता है। क्या करा है? रिजका का पौधा है, उसमें मार्च और अप्रैल के महीने में उसे उसमें जो है शुष्क पदार्थ का मात्रा होता है। कितना होता है रिजका में? सही answer number D, option number D, पच्चीस प्रतिशत होता है। रिजका एक पौधा, रिजका के पौधे में रिजका एक घास है, उसमें मार्च और अप्रैल के महीने में जो है शुष्क पदार्थ की मात्रा कितनी होती है? सिर्फ पच्चीस प्रतिशत ही होती है। सही आंसर नंबर डी। अगला प्रश्न है, कौन सी फसल में पाँच से अधिक बार चारा काटा जाता है? क्या करा? कौन सी फसल में पाँच से अधिक बार चारा काटा जाता है? फिर क्या करा प्रश्न? कौन सी फसल से या फिर कौन सी फसल में पाँच से अधिक बार चारा काटा जाता है? सही answer number A, option number A, रीज का। अगला प्रश्न है, बरसीम को बोने का उपयुक्त समय होता होता है। क्या करा? बरसीम बोने का समय भी बरसीम को बोने का जो है उपयुक्त समय होता है, ये भी माना जाता है। सही आंसर नंबर सी, सितंबर का आखिरी सप्ताह जो होता है बरसीम को बोने का या फिर बरसीम बोने का उपयुक्त समय होता है। सही आंसर नंबर सी। अगला प्रश्न है, जानवर का जानवर को कौन सा आहार देना चाहिए? क्या करा प्रश्न? जानवर को जो है कौन सा आहार देना चाहिए? सही answer number A, option number A, संतुलित आहार देना चाहिए। जानवर को जो है संतुलित आहार देना चाहिए। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, सौ किग्रा शरीर भार पर एक भैंस के लिए कितना अजल पदार्थ चाहिए? क्या करा प्रश्न? सौ किग्रा शरीर भार है एक पशु जो है जिसका एक भैंस पशु है जिसका शरीर शरीर भार जो है सौ किग्रा अर्थात एक कुंटल है, उसे कितना अजल पदार्थ देना चाहिए? पहला विकल्प क्या कह रहा है? चार से पाँच किग्रा। बी नंबर क्या कह रहा है? थ्री पॉइंट फाइव से चार किग्रा। सी नंबर टू पॉइंट फाइव से थ्री किग्रा। डी नंबर क्या है? टू किग्रा से लेकर टू पॉइंट फाइव किग्रा। सही आंसर होगा option number C, option number C, two point five से थ्री किग्रा देना चाहिए। सही answer option number C, two point five से थ्री किग्रा। अगला प्रश्न है, एक गाय जिसका भार चार सौ किग्रा अर्थात चार क्विंटल है, उसके लिए प्रतिदिन शुष्क पदार्थ की आवश्यकता होती है। क्या करा प्रश्न? एक गाय है जिसका शरीर भार कितना है? चार सौ किग्रा अर्थात चार क्विंटल है, उसके लिए जो है प्रतिदिन शुष्क पदार्थ की मात्रा आवश्यकता होती है। कितनी आवश्यकता होती है? सही answer option number B, option number B, सौ किग्रा प्रतिदिन शुष्क पदार्थ की आवश्यकता होती है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, भैंस को दूध उत्पादन के लिए एक किग्रा दाना चाहिए। क्या करा प्रश्न? भैंस को दूध उत्पादन के लिए एक किग्रा जो है दाना चाहिए। कितना दूध उत्पादन के लिए जो है भैंस को एक किग्रा दाना चाहिए? सही answer number B, option number B, two point five किग्रा दूध उत्पादन के लिए जो है एक किग्रा दाना चाहिए। अगला प्रश्न है, गाय को सौ किग्रा शरीर भार पर शुष्क पदार्थ देते हैं। क्या करा प्रश्न? गाय को जो है सौ किग्रा शरीर भार पर जो है शुष्क पदार्थ देते हैं। कितने देते हैं? सही answer number A, option number A, two point five किग्रा जो है शुष्क पदार्थ देते हैं सौ किग्रा शरीर भार पर एक गाय के लिए। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, हे नहीं बनाया जा सकता। क्या करा प्रश्न? हे जो है नहीं बनाया जा सकता। किसे नहीं बनाया जा सकता और किस समय में नहीं बनाया जा सकता? सही आंसर नंबर सी, वर्षा की ऋतु में जो है हे नहीं बनाया जा सकता। सही आंसर नंबर सी। अगला प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट्स में निम्नलिखित पदार्थ सम्मिलित नहीं है। क्या करा प्रश्न? कार्बोहाइड्रेट्स में जो है निम्नलिखित पदार्थ सम्मिलित नहीं है। कौन सा पदार्थ सम्मिलित नहीं है कार्बोहाइड्रेट में? ऑप्शन नंबर सी, नत्रजन जो है, नत्रजन पदार्थ जो है कार्बोहाइड्रेट्स में सम्मिलित नहीं है। सही आंसर नंबर सी, नत्रजन पदार्थ। अगला प्रश्न है, भंडारित करते समय हे अर्थात सूखी घास में नमी नहीं होनी चाहिए। क्या करा है? भंडारित करते समय हे अर्थात हे क्या कहते हैं? सूखी घास को हे कहते हैं, उसमें जो है नमी नहीं होनी चाहिए। कितने प्रतिशत तक नमी नहीं होनी चाहिए? पंद्रह से बीस प्रतिशत तक जो है नमी नहीं होनी चाहिए। इससे कम नमी होगी चलेगा, इससे अधिक नमी होने पर हे अच्छी तरह से नहीं बनेगा। सही आंसर नंबर बी, पंद्रह से बीस प्रतिशत जो है नमी नहीं होनी चाहिए हे बनाते समय, भंडा हे को भंडारित करते समय। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न है, धान के पुआल में क्या करा है? धान के पुआल में लगभग निम्नलिखित मात्रा में संपूर्ण पाच्य तत्व पाए जाते हैं। क्या करा है? धान के पुआल में जो है निम्नलिखित मात्रा में जो है संपूर्ण पाच्य तत्व पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं? सही आंसर नंबर डी, पैंतालीस प्रतिशत जो है संपूर्ण पाच्य तत्व पाए जाते हैं। सही आंसर नंबर डी, पैंतालीस प्रतिशत। अगला प्रश्न है, चारे की वह मात्रा जो पशु को शरीर की रक्षा के लिए दी जाती है, क्या करा? चारे की वह मात्रा जो पशु को शरीर की रक्षा के लिए दी जाती है वह कहलाती है, क्या कहलाती है? सही answer number A, option number A, निर्वाहन राशन। क्या करा? चारे की वह मात्रा, क्या करा प्रश्न? चारे की जो है वह मात्रा जो पशु के शरीर की रक्षा के लिए, अर्थात चारे की वह मात्रा दी जा रही है सिर्फ पशुओं को जीवन यापन करने के लिए, उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? सही आंसर नंबर ए, निर्वाहन राशन। पशुओं को, एक सूखी पशु है उसे जीवित रहने के लिए जो राशन दिया जाता है उसे हम कहते हैं निर्वाहन राशन। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न, एक गाय के रोमंथिका की संग्रह क्षमता होती है, क्या करा है? एक गाय के रोमंथिका जो की संग्रह क्षमता होती है, कितनी होती है रोमंथिका की संग्रह क्षमता एक गाय के लिए? सही answer number C, option number C, 150 से 225 होती है। कितनी होती है रोमंथिका की संग्रह क्षमता? 150 से 225 होती है। सही answer number C, option number C, 150 litre से लेकर 225 लीटर तक जो है रोमंथिका की संग्रह क्षमता होती है। अगला प्रश्न है, पचपन पॉइंट टू प्रतिशत पूर्ण पाचक पदार्थ या फिर पाचक पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। कितने? पचपन पॉइंट टू परसेंट जो है पूर्ण पाचक पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। किसमें उपस्थित होते हैं? सही आंसर नंबर ए, चने की भूसी में। कितने में, किसमें उपस्थित होते हैं? किसमें? चने की भूसी में जो है पचपन पॉइंट टू प्रतिशत पूर्ण पाचक पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, गायों में गर्भकाल की अवधि होती है। क्या अगला प्रश्न? गायों में जो है गर्भकाल की अवधि होती है, कितने दिन की अवधि होती है गर्भकाल की गायों में? सही answer number C, 281 दिन की। कितने दिन की? 281 दिन की जो है गायों में गर्भकाल की अवधि होती है। सही answer number C, option number C. अगला प्रश्न है, किण्वन द्वारा रसीले चारे के रूप में प्रयुक्त सुरक्षित रखे गए चारे को कहते हैं। क्या करा? किण्वन द्वारा रसीले चारे के रूप में प्रयुक्त सुरक्षित रखे गए चारे को कहते हैं। क्या कहते हैं? सही आंसर नंबर ए, साइलेज कहते हैं। क्या कहते हैं? साइलेज कहते हैं। अगला प्रश्न है, हे बनाते समय, क्या करा प्रश्न? हे बनाते समय सूर्य के प्रकाश में पत्तियों का रंग उड़ जाने से हानि होती है। क्या करा? हे जब बनाया जा रहा है उस समय सूर्य के प्रकाश से जो पत्तियों का रंग उड़ जाता है उसमें क्या हानि होती है? फिर उड़ जाने पर किसकी हानि होती है? सही answer number C, option number C, carotene तथा विटामिन की हानि होती है। कैरोटीन की हानि होती है, पत्तियों को हे बनाते समय पत्तियों का रंग जो है उड़ जाता है तो उसमें कैरोटीन की हानि होती है और विटामिन की हानि होती है। सही आंसर नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक चार सौ किग्रा शरीर भार वाली गाय के निर्वाह के लिए, एक गाय है जो इसका वजन कितना है? चार सौ किग्रा अर्थात चार क्विंटल है, उसके जीवन निर्वाह के लिए कितनी पाचक कच्ची प्रोटीन की आवश्यकता होती है? उसके जीवन निर्वाह के लिए जो है पाचक कच्ची प्रोटीन की कितनी आवश्यकता होती है? सही answer number B, option number B, zero point two five K G अर्थात दो सौ पचास ग्राम पाच्य कच्ची प्रोटीन की आवश्यकता होती है। सही answer number B, option number B. अगला प्रश्न है, हरी मक्का के या फिर हरी मक्का से साइलेज बनाने के लिए उसमें शुष्क पदार्थ की मात्रा निम्न में से कितनी होनी चाहिए? क्या करा? हरी मक्का से साइलेज बनाया जा रहा है, किसे? हरी मक्का से जो साइलेज बनाया जा रहा है उसमें शुष्क पदार्थ की मात्रा जो है कितनी होनी चाहिए, निम्न में से कितनी होनी चाहिए? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, तीस से चालीस प्रतिशत। शुष्क पदार्थ की कितनी मात्रा होनी चाहिए? तीस से चालीस प्रतिशत मात्रा होनी चाहिए किसमें? हरी मक्का से साइलेज बनाया जा रहा है तो। सही आंसर नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक युवा क्या करा? एक युवा साढ़ के आहार में पाचक कच्ची प्रोटीन की मात्रा होती है। क्या करा प्रश्न? एक युवा साढ़ के आहार में पाचक कच्ची प्रोटीन की मात्रा होती है, कितनी होती है? सही answer option number B, option number B, बारह से पंद्रह प्रतिशत होती है। सही आंसर नंबर बी। एक युवा सांड के आहार में जो है पाचक अच्छी प्रोटीन की मात्रा जो है बारह से पंद्रह प्रतिशत होती है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न है, हे के प्रकार है। क्या अगला प्रश्न है? हे के प्रकार है। सही answer number D, option number D. हे के प्रकार क्या है? ये सभी जो है हे के प्रकार हैं। ऑप्शन नंबर डी। सीरियल, मिश्रित, फलीदार फलों द्वारा, फलीदार फसलों द्वारा जो है ये सब हे के प्रकार हैं। सही आंसर नंबर डी। अगला प्रश्न है, हे में निम्न में से कौन से गुण होने चाहिए? हे बनाया जा रहा है तो उसमें दिए गए विकल्प में से जो है कौन से गुण होने चाहिए? सही आंसर नंबर डी, ये सभी गुण होने चाहिए। पतले तने वाली किस्म होनी चाहिए। हे बनाया जा रहा है तो हे बनाने के हे बनाने के लिए जो फसल यूज किया जाए वह, वह कैसा होना चाहिए? पतले तने वाली किस्म होनी चाहिए, खरपतवार रहित होना चाहिए। क्या होना चाहिए? पतले तने वाली किस्म होनी चाहिए, खरपतवार रहित होना चाहिए और बीस से बाईस प्रतिशत तक नमी होनी चाहिए। उसमें हे बनाने के लिए बीस से जो है बाईस प्रतिशत तक क्या होनी चाहिए? नमी होनी चाहिए। ये सभी चीज़ें जो है हे बनाने के लिए अच्छे गुण हैं। सही आंसर नंबर डी। अगला प्रश्न है, एक दुधारू गाय को क्या करा है? एक दुधारू गाय को कितनी मात्रा में दूध उत्पादन हेतु एक किग्रा दाने की जरूरत होती है? एक दुधारू गाय है जिसे हमें एक किग्रा दाना देना है प्रतिदिन, एक किग्रा जो है दाना देना है प्रतिदिन, और एक किग्रा हम दाना उसे उस गाय को रोज प्रतिदिन दे रहे हैं तो वह कितनी मात्रा में दूध देगी? सही answer number B, option number B. तीन लीटर अगर दूध दे रही है, तीन किग्रा दूध दे रही है एक गाय, उसे एक किग्रा दाना देने की जरूरत होती है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या करा है? निम्न में से किसमें पाचनशील प्रोटीन नहीं होती? क्या करा है? दिए गए विकल्प में से किसमें जो है पाचनशील प्रोटीन नहीं होती? सही answer number A, option number A, गेहूं के गेहूं का भूसा जो है उसमें जो है पाचनशील प्रोटीन नहीं होता। सही आंसर नंबर ए, गेहूं का भूसा।